हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्वादिष्ट चटपटा हेल्दी नाश्ता। एक एक प्रोसेस को फॉलो करके आप भी इस तरीके से बहुत ही चटपटा हेल्दी नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए इस हेल्दी नाश्ते की रेसिपी को देख लेते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने ले लिया है यहाँ आटा। तो फ्रेंड्स, कप से मैंने अभी एक कप गेहूँ का आटा लिया है, जिसे अच्छे से छान लिया है। आप चाहें तो आधा मैदा और आधा गेहूँ के आटे से बना सकते हैं या टोटल मैदा से बना सकते हैं, लेकिन आज मैं इसे गेहूँ के आटे से बना के तैयार करूँगी। तो एक कप गेहूँ का आटा मैंने मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है, आधा कप आटा और ले लिया है। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और एक चम्मच रिफाइंड तेल डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ बहुत ज़्यादा इसका मोयन नहीं बनाना है, बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत खस्ता इस रेसिपी को आप बनाना चाहते हैं तो दो चम्मच इसमें रिफाइंड तेल डाल दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका सॉफ्ट सा डो बना के हम तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए, बहुत ही परफेक्ट बिल्कुल सॉफ्ट सा ये डो बन गया है। अब हम ढक के इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे, जिससे आटा बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। यहाँ हमने ले लिया है paneer. तो फ्रेंड्स, paneer मैंने ये 250 ग्राम लिया है और इसे इस तरीके से स्लाइस में काट लिया है। ये होममेड paneer है, बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है और बहुत टेस्टी होता है जब हम paneer को घर पर बनाते हैं। इस पर हम एक चम्मच गरम मसाला इस तरीके से स्प्रिंकल कर लेंगे। और अब हमने ले लिया है आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप जैसा तीखा खाते हैं उस हिसाब से लाल मिर्च पाउडर कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अब यहाँ मैं डाल दूँगी स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक को भी सारे paneer पर अच्छे से स्प्रिंकल कर लेना है। और यहाँ ले लिया है थोड़ा सा मैंने कस्तूरी मेथी, इसको भी डाल देंगे। एक चम्मच इस पर सरसों का तेल डाल देंगे और इसे अब हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ध्यान रहे कि इसको बहुत मतलब सॉफ्टली इसको आ, मसाले में कोट करना है। तो इस तरीके से हाथ से मैं बहुत आराम से मसालों में इसे कोट कर ले रही हूँ। तो अब ये मसालों की कोटिंग बहुत अच्छी हो चुकी है, देख सकते हैं। ये देखिए, चारों तरफ से मसाले में अच्छे से कोट हो चुका है। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने इस तरीके का पैन रख लिया है, नॉन स्टिक पैन है। इसमें paneer को इस तरीके से रख देंगे और फ्रेंड्स एक साइड अच्छे से सिक जाने देते हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे एक साइड से सेकेंगे और फ्रेंड्स देख सकते हैं कितना सॉफ्ट ये paneer है। तो बहुत आराम से इसको पलट लेना है, यानी पलटते हुए चारों तरफ से अच्छे से हम इसे कुक कर लेंगे, जिससे मच सॉरी जो मसाले का कच्चापन है वो ख़त्म हो जाएगा। ऊपर से हल्का सा ये क्रिस्पी हो जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स, यह बहुत अच्छे से अब सीख चुका है, दोनों या चारों तरफ जो भी कहिए मसाले इसके ऊपर जो है कुक हो चुके हैं और ऊपर से ये क्रिस्पी हो चुका है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और अब आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ हमने ले लिया है आटा, तो आटा बहुत अच्छे से सेट हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट आटा हमने इसका बना के तैयार किया है। तो इसमें से हम लोई निकाल लेंगे। तो लोई फ्रेंड्स आप छोटा या बड़ा अपने हिसाब से निकाल सकते हैं। तो अभी जो ये बचा हुआ आटा है इसे हम बाद में यूज करेंगे। दो लोई मैंने निकाल लिया है। तो एक लोई अब हम इस तरीके से लेंगे और इसे ढक के हम साइड में रख देंगे। प्लेटफॉर्म पर इसे रख के गोल गोल करेंगे और फ्लैट कर लेंगे। सूखे आटे की थोड़ी सी डस्टिंग करते हुए हम इसे बेल के बड़ा कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसे कितना मोटा पतला बेलना है मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए सूखे आटे की डस्टिंग करके बेलेंगे तो बहुत आराम से ये बेल जाएगा, क्योंकि हमने बिल्कुल सॉफ्ट आटा इसका लगा के तैयार किया है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स बहुत ही पतला इसको बेला है मैंने। आप जितना पतला चाहें उतना पतला बेल सकते हैं। वो आगे मैं बताऊंगी कि पतला और मोटा बेलेंगे तो क्या फ़ायदा है और क्या मतलब इसका नुकसान तो नहीं है, लेकिन दोनों का पतला मोटा बेलने का फ़ायदा क्या है ये मैं बताऊंगी। तो paneer को इस तरीके से हमने रख लिया है और इसे उठा के अब इसमें लपेट लेंगे। तो बहुत ज़्यादा इसे नहीं लपेटना है। यहाँ मैं बता दूं फ्रेंड्स, अगर जो बहुत पतली रोटी बना के तैयार करेंगे तो इसे कई बार लपेट सकते हैं, लेकिन अगर जो सॉरी थोड़ा सा रोटी मोटी है तो आप इसे सिर्फ दो राउंड लगाइएगा। और यहाँ देख सकते हैं जो एक्स्ट्रा पार्ट था उसे मैंने काट के निकाल दिया और यहाँ कस्तूरी मेथी लगा फ्रेंड्स, इसे हम हटा देते हैं और इसके ऊपर अब पानी स्प्रेड कर लेते हैं। पानी स्प्रेड करने से ये बहुत अच्छे से चिपक जाएगा। तो अब जो ये paneer वाला रोल है इस पर रख के अच्छे से हल्के हाथों से दबाते हुए इसे चिपका लेंगे और जो एक्स्ट्रा पार्ट है यानी साइड का, इसे हम काट के निकाल लेंगे। इस तरीके से साइडों को काट के निकाल लेना है और बीच से काट लेंगे जहाँ से हमने दो paneer का स्टिक रखा था उसे हम अलग-अलग कर लेंगे। और साइड में अगर जो खुला है तो हाथों से दबा के अच्छे से इस तरीके से इसके मुंह को बंद कर दीजिएगा, ताकि जब हम इसे फ्राई करें तो इसका तेल वगैरह ना निकले। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने ले लिया है सफ़ेद तिल और ये दो चम्मच मैंने सफ़ेद तिल लिया है, बिना छिलके वाला तिल है। इसमें आधा चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स ये जो प्रोसेस है ये आप जब डो बनाएं उस टाइम भी इसे आप मिक्स कर सकते हैं आटे के साथ। तो आटे में अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसका डो बना के तैयार कर सकते हैं, या मैं जैसे वीडियो में दिखा रही हूँ कि आप सारा तैयारी करने के बाद इसके ऊपर से इसकी कोटिंग कर सकते हैं।
दोनों तरीके मैं बता दी हूँ, जो आपको सही लगे वैसे इसको कर सकते हैं। या तो डो बनाते टाइम आटे में मिक्स कर लें या सारी तैयारी करने के बाद इस तरीके से तिल और ये चिली फ्लेक्स की कोटिंग ऊपर से कर सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता बन के तैयार होता है। तो इसी तरीके से हम थोड़ा सा पानी ऊपर स्प्रेड करेंगे और तिल चिली फ्लेक्स में अच्छे से कोट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही लाजवाब ये हमारा नाश्ता बनने वाला है। यहाँ सारा कोटिंग हो चुका है। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने कढ़ाई में पानी रख दिया था गर्म होने के लिए। इसमें एक चम्मच मैंने रिफाइंड तेल डाल दिया है। और ध्यान रहे फ्रेंड्स, जब तेल सॉरी जब पानी अच्छे से गर्म हो जाए तभी आप इसमें इस नाश्ते को डालिएगा। ठंडे पानी में नाश्ते को नहीं डालिएगा, नहीं तो आटा बहुत गीला हो जाएगा। गर्म पानी में जब ये जाता है तो अपने आप को सेट करने लगता है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से हमने पाँच मिनट इसे बॉयल कर लिया है, ये अच्छे से कुक हो चुका है। अब एक एक नाश्ते को हम पानी से निकाल लेते हैं। गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया है, ये देखिए। तो अब मैंने दूसरा पैन गैस पर रख लिया है, इसमें हम तेल डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, सेलो फ्राई भी कर सकते हैं, या हल्का सा मतलब एक चम्मच तेल डाल के इसे सेक सकते हैं। जैसा आपको खाना पसंद हो उस तरीके से आप इसे सेक सकते हैं दोबारा से। या तो आप ऐसे ही खा सकते हैं बिना फ्राई किए, बिना सेके, लेकिन थोड़ा सा फ्राई कर लेने से ये ऊपर से अच्छा सा क्रिस्पी हो जाता है। तो जब ये एक साइड से सिक जाएगा तब हम इसे टर्न कर लेंगे। एक एक नाश्ते को हमने तेल में इस तरीके से डाल दिया है, गरम तेल में आपको डालना है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों साइड से जब अच्छे से सिक जाएगा, यानी बहुत अच्छा इसमें कलर आ जाएगा, तब हम इसे निकाल लेंगे। तो अलटते पलटते हुए चारों तरफ से इसे हम सेक लेंगे। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही परफेक्ट ये हमारा नाश्ता सिक के रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। सारा नाश्ता बहुत अच्छे से सिक चुका है और बिल्कुल फुला फुला ये हमारा नाश्ता बन के रेडी हुआ है। तो फ्रेंड्स, अब एक एक नाश्ते को हम तेल से निकाल लेते हैं। गैस का फ्लेम अब हम बंद कर देंगे। और फ्रेंड्स, ये देखिए, बहुत ही लाजवाब, बिल्कुल ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट paneer वाला। आप चाहें तो paneer के साथ थोड़ा सा चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारा paneer स्टिक बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हुआ है। साथ साथ गेहूं के आटे से हमने इसे बना के तैयार किया है, तो इसे बच्चे भी खा सकते हैं, बड़े भी खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और यहाँ मैं फ्रेंड्स आपको इस नाश्ते को एक बार काट के दिखाती हूँ कि ये हमारा नाश्ता अंदर से कैसा बना है। ऊपर से तो बहुत ही लाजवाब लग रहा है देखने में, अंदर से ये कैसा बन के रेडी हुआ है। तो इसे मैं अब काट के आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, चारों तरफ से बहुत अच्छे से सीख चुका है। तो फ्रेंड्स, आप तेज़ नाइफ से इसको काट सकते हैं। ये देखिए, ये नाश्ता बहुत ही लाजवाब बना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, paneer का स्टिक बिल्कुल फ्रेश है, बहुत ही स्वादिष्ट ये नाश्ता बना है। तो नाश्ते की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। पसंद आई हो तो फ्रेंड्स फैमिली में शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री हरि।